दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूँ कि अगर आप यहाँ पर ज़मीन खरीद रहे हैं तो फिर ज़मीन खरीदने के क्रम में आपको पैसे का लेन देन कैसे करना चाहिए। दोस्तों, यहाँ पर हर चीज़ नियम और कानून से ही चलता है। तो यहाँ पर कई लोगों के मन में यह सवाल होता है कि इस पर नियम कानून क्या कहता है, इस पर हमारा लॉ क्या कहता है। अगर आप ज़मीन खरीदते हैं तो फिर अगर 20 लाख रुपए का ज़मीन है तो क्या आपको पूरा 20 लाख रुपया कैश में दे देना चाहिए या फिर पूरा अकाउंट में ही देना चाहिए? यहाँ पर हमारा आखिर नियम क्या कहता है? तो यह बात भी आप लोग को समझना चाहिए कि यहाँ पर इनकम टैक्स लॉ क्या कहता है। क्या अगर आप कैश में पैसा देंगे तो क्या आपको इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का नोटिस आ जाएगा? क्योंकि कई लोग इससे भी डरते हैं। तो मैं यहाँ पर आपको हर चीज़ आज क्लियर करने वाला हूँ, तो फिर आप इस वीडियो में अंत तक जरूर बने रहें। दोस्तों, इनकम टैक्स का सेक्शन 269 के मुताबिक आप अगर ज़मीन खरीदते हैं तो आप यहाँ पर बीस हज़ार रुपये तक ही कैश में दे सकते हैं। बाकी पैसा आप चेक के माध्यम से दें, आप आरटीजीएस करें, आप एनईएफटी करें, लेकिन आप यहाँ पर बीस हज़ार रुपये ही कैश में देंगे। और अगर आपको यहाँ पर पता नहीं है और अगर आप पूरा पैसा कैश में दे देते हैं, क्योंकि कई लोग बैंक जाने से ही डरते हैं, वे नहीं चाहते हैं कि बैंक जाएं, वे बैंक में लाइन में लगें। तो यहाँ पर अगर आप पूरा पैसा कैश में दे देते हैं और अगर कल को वह पार्टी मुकर जाता है, वह बोलता है कि आपने उसे पैसा दिया ही नहीं या फिर कोई भी एलिगेशन लगा देता है, तो आपने पैसा तो दे दिया है, यहाँ पर आपका ज़मीन भी आपके हाथ से चला जाएगा। वह व्यक्ति इसी बात को ग्राउंड बनाकर यहाँ पर आपका रजिस्ट्री भी कैंसिल करवा सकता है, दाखिल खारिज भी अगर हो गया तो वह भी कैंसिल करवा सकता है। तो यहाँ पर अगर आप कोई भी ज़मीन खरीदिए तो आप यहाँ पर कोशिश कीजिए कि आप पूरा पैसा यहाँ पर अकाउंट में ही दीजिए, ताकि कल को कोई भी विवाद हो तो आप यहाँ पर साबित कर सके कि आपने पैसा दिया है। तो यहाँ पर आप अपने पैसे का रिकवरी कर पाएँ, इसके लिए ज़रूरी है कि आपने जो पैसा दिया उसका प्रूफ हो। तो आप यहाँ पर चाहते हैं कि आपका पैसा सही जगह जाए और अगर कल को कोई विवाद हो तो आप अपने पैसे का रिकवरी कर सकें और आपको यहाँ पर इनकम टैक्स डिपार्टमेंट से कोई नोटिस नहीं आए तो आप यहाँ पर पैसा उसके अकाउंट में ही दें, आप यहाँ पर कैश लेन देन से बचें। तो दोस्तों, आपको यहाँ पर कैश लेन देन से बचना है। आप यहाँ पर बीस हज़ार रुपये तक ही कैश दे सकते हैं। तो आप यहाँ पर कोशिश करें कि आप पूरा पैसा अकाउंट में ही दें ताकि यहाँ पर प्रूफ रहे। और आप इस वीडियो को अपने दोस्तों रिश्तेदारों में भी शेयर कीजिए, क्योंकि कई लोगों को यह बात पता नहीं होता है और इसी बात का फ़ायदा बगल वाला पार्टी कई बार उठा लेता है। तो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर मन में कोई भी सवाल है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। और अगर आप हमसे सीधे जुड़ना चाहते हैं, फ़ोन से बात करना चाहते हैं, मन में कोई सवाल है तो फिर आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो करें। मेरा इंस्टाग्राम पर यूज़र नेम है Pritesh one five eight four. आप हमें वहाँ फॉलो करें, मैसेज करें और अगर फ़ोन से बात करना है तो इंस्टाग्राम पर ही मैसेज करके अपॉइंटमेंट ले लें। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को अधिक से अधिक अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में भी ज़रूर शेयर करें। हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक आप अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें।